Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी लोगों का मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि यदि आपका YouTube channel है या फिर आपने कोई न्यू YouTube channel create किया है तो हम उस चैनल के वीडियोस पर कैसे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ को पा सकते हैं। तो आप इस वीडियो को देखिएगा मेरे दोस्त एंड तक, क्योंकि ये वीडियो सभी यूट्यूबर्स के लिए, स्पेशली जो न्यू यूट्यूबर्स हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए करते हैं हम वीडियो को स्टार्ट। और यदि वीडियो आपको पसंद आए मेरे दोस्त तो आप उसे लाइक शेयर जरूर करिए। और यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए विद बेल आइकन। तो चलिए मेरे दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों सबसे पहले आप गूगल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा और उसके बाद आप अपनी आईडी से लॉगिन हो जाइएगा। तो चलिए अब हम करते हैं यूट्यूब को ओपन और आप देख सकते हैं यूट्यूब हो चुका है लोड। उसके बाद आप राइट साइड में देख सकते हैं कि आपके चैनल का लोगो दिया हुआ है और जब इस पर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन शो होने लगेंगे। इसके बाद आपको अपने your channel option पर क्लिक करना है और your channel option पर क्लिक करेंगे तो आपके चैनल का पेज जो होगा वो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप कस्टमाइज चैनल के ऑप्शन पर क्लिक करिएगा और यहाँ से हम आपको बताएंगे कि आपको पहला स्टेप क्या करना है मेरे दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको दो ऑप्शन शो हो रहे हैं, फॉर रिटर्निंग सब्सक्राइबर और फॉर न्यू विजिटर। तो आप इन दोनों ऑप्शंस में अपने कुछ वीडियोस को ऐड कर सकते हैं। और मेरा मानना यह है कि आप यहाँ पर अपने कुछ पुराने वीडियोस जो कि एक महीने पुराने या दो महीने पुराने हों वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, क्योंकि जो आप न्यू वीडियोस अपलोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन आपके सभी सब्सक्राइबर्स को मिल जाता है, लेकिन जो आपके पुराने वीडियोस होते हैं उन पर आपको व्यूज़ कम देखने को मिलते हैं। तो आप यहाँ पे अपने कुछ पुराने वीडियोस अपलोड कर सकते हैं। और यदि हम बात करें न्यू विजिटर ऑप्शंस की, तो जो भी वीडियो आप यहाँ पर ऐड करेंगे वो वीडियो सभी न्यू विजिटर को, या हम ये कह सकते हैं कि जितने भी न्यू विजिटर्स होंगे, जो न्यू व्यूवर्स होंगे, जो कि चैनल आपके चैनल पर पहली बार आएंगे, उन्हें यही वीडियो हर बार शो होगा, जिससे इस वीडियो पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा व्यू देखने को मिल सकेंगे। और आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर एक वीडियो को ऐड किया है और मैं चाहूँ तो इस वीडियो को रिमूव भी कर सकता हूँ। यहाँ साइड में आप देखेंगे कि एडिट का ऑप्शन दिया हुआ है और उसमें आप देखेंगे कि चेंज, इसे इस वीडियो को आप चेंज भी कर सकते हैं या फिर इस वीडियो को रिमूव भी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की जो कि दिया हुआ है फॉर रिटर्निंग सब्सक्राइबर। और यहाँ पे जो भी वीडियो आप ऐड करेंगे वो आपके रिटर्निंग सब्सक्राइबर, या तो हम ये कह सकते हैं कि जो भी लोग आपको पहले से सब्सक्राइब किए हुए हैं और वो फिर आपके चैनल पर विजिट करते हैं तो उन्हें हमेशा हर बार यही वीडियो शो होगा। तो इस तरीके से आप इन दोनों ऑप्शन के द्वारा अपने वीडियोज़ पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ पा सकते हैं। तो आप इन दोनों ऑप्शंस को अपने चैनल पर ज़रूर अप्लाई करिए। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं सेकंड ऑप्शंस की जो कि है प्लेलिस्ट। और आप भी अपने वीडियो को प्लेलिस्ट में ऐड करके अपने वीडियोस पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ को पा सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो मेरे वीडियोस होते हैं वो मोबाइल और प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग से हैं, या फिर जो मेरे वीडियोस हैं वो यूट्यूब की टिप्स और ट्रिक्स से रिलेटेड होते हैं। तो मैंने अपने वीडियोस की अलग-अलग कैटेगरी बनाई है और उन्हें अलग-अलग प्लेलिस्ट में ऐड कर दिया है। तो चलिए अब हम चलते हैं प्लेलिस्ट ऑप्शंस पर।
और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने कुछ प्लेलिस्ट को क्रिएट किया है और आप पहली प्लेलिस्ट देख सकते हैं कि जो कि फॉर न्यू यूट्यूबर्स के नाम से है और इस प्लेलिस्ट में मैंने कुछ यूट्यूब की टिप्स और ट्रिक्स से रिलेटेड वीडियोस को ऐड किए हैं। तो जो भी न्यू यूट्यूबर्स होंगे जो कि इंटरेस्टेड होंगे यूट्यूब की टिप्स और ट्रिक्स से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए, वो इस प्लेलिस्ट में आकर सभी वीडियोस को देख सकते हैं, जिससे वीडियोस पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो आप भी अपने वीडियोस को प्लेलिस्ट से ज़रूर ऐड करिए, जिससे आप अपने वीडियोस पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ को ला सकें। तो चलिए अब हम बात करते हैं तीसरे स्टेप की, जो कि है एंड स्क्रीन। तो आप अपने वीडियो पे एंड स्क्रीन को ज़रूर ऐड करिए, क्योंकि एंड स्क्रीन लगाने से आप अपने वीडियो के एंड में कुछ अपने अदर्स वीडियो को विद सब्सक्राइब बटन शो कर सकते हैं, जिससे आपके वीडियोस पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आने की संभावना बढ़ जाती है। और एंड स्क्रीन को कैसे लगाना है इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है, तो आप उसे जाके देख सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं फोर्थ स्टेप की, जो कि है आई कार्ड। और हम इस वीडियो में देखेंगे कि आप कैसे अपने वीडियोस पर आई कार्ड को ऐड कर सकते हैं। और मेरा मानना यह है कि आप अपने सभी वीडियोस पर आई कार्ड को ज़रूर ऐड करिए, जिससे आपके वीडियोस पर व्यूज़ आने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। आई कार्ड को ऐड करने के लिए आपको वीडियो ऑप्शंस पर जाना है और आप वीडियो ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आप देखेंगे कि आपने जितनी भी वीडियोस अपलोड की हैं वो सभी शो होने लगेंगी और आपको जिस भी वीडियोस पर आई कार्ड को ऐड करना है उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं एक वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो चलिए करते हैं हम इस वीडियो पर आई कार्ड को ऐड, और उसके लिए आपको जाना है आई कार्ड ऑप्शन पर। और आई कार्ड ऑप्शन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एंड स्क्रीन के नीचे आई कार्ड का ऑप्शन शो हो रहा है, तो आप इस पर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आप देख सकते हैं कि आई कार्ड को ऐड करने के लिए एक अलग से पेज ओपन हो चुका है और इसमें आप पहला ऑप्शन देख सकते हैं वीडियो दिया हुआ है। तो यहाँ से आप अपने उस वीडियो को ऐड कर सकते हैं आई कार्ड में जिसे आप लगाना चाहते हैं। तो चलिए हम इस ऑप्शन पर करते हैं क्लिक और आप देख सकते हैं कि यहाँ बहुत सारे वीडियो शो हो रहे हैं। तो जो भी वीडियो आप आई कार्ड में लगाना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं एक वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मैंने सेलेक्ट कर लिया है। तो अब हम इस आई कार्ड की टाइमिंग को फिक्स कर देते हैं कि ये आई कार्ड कितनी टाइमिंग के बाद आपकी वीडियोस पर शो होगा। तो मैं इसे फिक्स कर देता हूँ। ये मैंने फिक्स कर दिया और उसके बाद आप इसे सेव कर दीजिए। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि आप अपने वीडियोस पर आई कार्ड को सेव कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं और अपने वीडियोस पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ को पा सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप की, जो कि है थंबनेल। और मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आप अपने थंबनेल को ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटिव बनाइए, एक प्रोफेशनली थंबनेल्स का यूज़ कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके वीडियोस पर क्लिक कर सकें और आपके वीडियोस पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आ सकें। तो इन सभी स्टेप्स को आप अपने यूट्यूब चैनल पर ज़रूर अप्लाई करिए और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो उसे लाइक शेयर जरूर करिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।